Hello friends, Amina boutique में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है ये मैं आप लोगों की डिमांड के ऊपर बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत बहुत कमेंट आते थे कि सर पहले बाजू बाद में फिटिंग करने वाली वीडियो लेके आओ। तो आज की जो वीडियो है इसमें हम पहले बाजू चढ़ाएंगे, उसके बाद बाद में फिटिंग लगाएंगे। और मैं पहले बाजू क्यों नहीं चढ़ाता उसका रीज़न भी आपको इसमें समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखोगे तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। और ये मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, कमीज़ के अंदर ब्लाउज के अंदर क्यों नहीं करते हैं उसका रीज़न भी मैं आपको समझाऊंगा इसी वीडियो में। तो ये पूरी डिटेल वीडियो होने वाली है, एंड तक देखोगे तभी आप समझ पाओगे, इसकी करके देखोगे कुछ भी समझ में नहीं आएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अपनी ऑनलाइन क्लासेस के बारे में। तो दोस्तों एक हमारी suit क्लासेस है, एक हमारी ब्लाउज क्लासेस है, दोनों कोर्स अलग अलग हैं। तो आप चाहें तो दोनों कोर्स एक साथ भी कर सकते हैं, अलग अलग भी कर सकते हैं। तो इसकी डिटेल के लिए दोस्तों स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों हमारे पेपर कटिंग्स भी हैं, जिसको kameez cutting, palazzo cutting, blouse cutting करने में डर लगता है तो हमारी पेपर कटिंग्स की मदद से बहुत आसानी से वो कटिंग करके घर पे बना सकता है। तो ये सारी डिटेल आपको स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे मिल जाएगी। जिस किसी को भी क्लासेस ज्वाइन करनी हो या पैटर्न्स परचेज करनी हो इस नंबर पे कांटेक्ट करें। अब दोस्तों बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और आपको अच्छी तरीके से समझाते हैं। तो दोस्तों ये एक कमीज़ है जिसको मैंने बनाया था पिछली वीडियो के अंदर। तो यहाँ पर ये कमीज़ में मैंने जो बाजू चढ़ाई है वो पूरी फिटिंग लगाने के बाद चढ़ाई है, ठीक है। लेकिन हम आपको बता रहे हैं कि पहले बाजू कैसे चढ़ाना है, फिर फिटिंग कैसे लगाएंगे और इसमें क्या कमियाँ आती हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इधर वाली और इधर वाली दोनों बाजू को हम खोल लेंगे। खोल लेंगे किस तरीके से कि बाजू को तो खोल लेंगे, साथ में ये जो फिटिंग की सिलाई है ना ये भी थोड़ी थोड़ी खोली जाएगी, इधर भी और बाजू की तरफ भी। तो चलिए दोस्तों ये सिलाई है हम खोल लेते हैं, फिर आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ और समझाने वाला हूँ, उसको आप ध्यान से देखना और समझना। देखिए कमीज़ में हम पहले कभी भी बाजू इसलिए नहीं चढ़ाते क्योंकि जो हम साइज़ कटिंग करते हैं ये साइज़ कम ज़्यादा हो जाता है। तो आपको किन बातों का ख्याल रखना है पहले वो समझ लो। अगर आप पहले बाजू चढ़ाना चाहते हो, सबसे पहले आपको ये नाप लेना है कि ये नाप है कितना, ठीक है। मान लीजिए अब ये देखिए यहाँ पे ये कितनी चेस्ट आ रही है, साढ़े बाईस। यानी अगर आपने साढ़े बाईस चेस्ट कटिंग की है तो साढ़े बाईस अगर परफेक्ट आ रही है तो, तो है ठीक। लेकिन अगर आपकी बाईस चेस्ट है, मान के चलो मेरी यहाँ पे चेस्ट में मानता हूँ बाईस इंच है, तो यहाँ पे चेस्ट कितनी बढ़ के आई, इधर से नापेंगे, इंची टेप रख के ऐसे और इस तरीके से नापेंगे, ठीक है। ये देखिए हमारी आधा इंच बढ़ के आ रही है। तो हम क्या करेंगे उस चीज़ को देखो, आधा इंच चेस्ट बढ़ के आई तो यहाँ पर एक पैर, अब एक पैर किसको कहते हैं ये चीज़ समझ लो। तीन के बाद ये जो ये दिख रहे हैं ना, इसको कहते हैं लाइन, यानी दो लाइन को एक पैर कहा जाता है। तो हम यहाँ पर इंची टेप से दो लाइन पे एक निशान लगा देंगे इधर, और ये वाले निशान पर यहाँ भी दो लाइन पे निशान लगा देंगे। अब दोस्तों ये निशान लग गया, हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे कर लेना हमें कट।
ठीक है। अब यहाँ पे हमने कट कर लिया, इसी तरीके से एक कट कर लेंगे हम यहाँ पर, ठीक है। अब दोस्तों कट कर लिया, लेकिन एक चीज़ पे ध्यान देना ये थोड़ी एडजस्टमेंट आपको करनी पड़ेगी यहाँ पर, क्योंकि रीज़न ये होता है ये हमने जो कट लगाया ये सेंटर बैठेगा नहीं, वो भी आपको वजह बताता हूँ, क्योंकि हमारा फ्रंट में ना ये हिस्सा गड्ढा कटिंग होता है। अब गड्ढा कटिंग होता है तो उसके वजह से क्या होता है कि हमारा जब भी सेंटर बनता है, जैसे मैं आपको यहाँ सेंटर दिखाऊँ बनाकर, तो आपका सेंटर सिलाई पे नहीं बनेगा, आपका सेंटर देखो हट के बना सिलाई से, ठीक है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं सेंटर मिलाने में प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन अब आप लोगों को की काफ़ी डिमांड है तो ये चीज़ सिखानी पड़ेगी, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे एडजस्टमेंट कैसे करनी है वो आपको बाजू चढ़ाते वक्त समझाया जाएगा। फिलहाल के लिए आपने यहाँ पे कट लगा दिया, इस कट पे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ के बाद दोस्तों आपको मार्जिन चेक कर लेना है, यहाँ का मार्जिन कितना है, टोटल सवा दो इंच मार्जिन बचा। अब दोस्तों यहाँ पे लेते हैं बाजू। बाजू में भी आपको मार्जिन बिल्कुल सेम रखना है, लेकिन अगर मान लो सिलाई से अगर सिलाई कम हो जाती है, मान लीजिए फिटिंग में जैसे अभी मैंने नाप लिया इसमें सिलाई कम हो गई, तो उस जगह पे बाजू का मार्जिन तो फिक्स रहेगा, क्योंकि बाजू हमारी बिल्कुल परफेक्ट कटिंग होती है, तो बाजू का मार्जिन हमारा जो दो इंच था वो दो रहेगा, लेकिन कमीज़ में सवा दो हो जाएगा। तो बाजू को हमें क्या करना है, अब बाजू का ये सेंटर देखिए इस जगह बन रहा है, ये देखो ये सेंटर हमारा बाजू का बन गया। अब यहाँ पर हम सबसे पहले ये बाजू का कट है, इस पर ध्यान देना है आपको। मैं यहाँ पर इस बाजू की पूरी सिलाई को खोल लेता हूँ, ठीक है। ये सिलाई खोलने के बाद आपको बाजू चढ़ाने का तरीका बताता हूँ। तो सबसे पहले ये सिलाई खोलूँगा और एक ही हाथ की बाजू चढ़ाना बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिलाई खोलकर और इधर वाली साइड में फिटिंग की, यहाँ से कमर से, ठीक है, ये कमर के यहाँ तक की सिलाई खोलूँगा, बाजू की पूरी सिलाई खोलूँगा, फिर आपको बाजू चढ़ा के दिखाता हूँ कि आप फिटिंग से पहले बाजू को कैसे चढ़ा सकते हैं, किन बातों का आपको ध्यान रखना है। अब एक चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पर, अब जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे कट तो लगा दिया, ये आपको यहाँ से कम करना है, लेकिन ये चीज़ कमर पे मिलेगी तो यहाँ पर आपको निशान लगा लेना है। तो मैं यहाँ पे चौक का निशान लगा रहा हूँ, ये देखो, क्योंकि मेरी सिलाई अब यहाँ पर आएगी, मैंने फिटिंग कम करी तो हमें ये निशान इधर लगाना पड़ेगा, यानी जो फिटिंग की सिलाई आएगी वो इस कट से दबते हुए ऐसे आएगी। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये जो सिलाइयाँ लगी हैं ये चीज़ हम खोल देंगे, ये आपको समझाने के लिए। वैसे अगर मेरी सिलाइयाँ परफेक्ट लगी थी, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कट लगाया है कि आपको मेजरमेंट पहले मेजरमेंट चेक करना पड़ेगा, उसके बाद अगर कम ज़्यादा है तो यहाँ से निशान लगा लो। अब बाजू चढ़ाने का फिटिंग कैसे लगानी वो अलग चीज़ है, तो हम पहले सिलाइयाँ खोल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों बाजू को मैंने खोल दिया। अब यहाँ पर मैं आपको जो चीज़ दिखा रहा हूँ उसे ध्यान देना, मैं तीन निशान लगा रहा हूँ। एक निशान ये होगा, ये हमारे साइड का जोड़ का, एक इधर एक इधर, ये है नीले चौक का, ठीक है। सेंटर में हम लगाएंगे वाइट चौक, ये हमारा सेंटर का निशान है। अब दोस्तों यहाँ बाजू हमने रख दी और ये वाला जो साइड है ना, आप देखेंगे ये जोड़ वाली बैक साइड है, ये फ्रंट साइड है। तो हमारे को ये भी चेक करना है कि हमारा फ्रंट वाला मुड्ढा फ्रंट में जुड़े। अब ये देखिए फ्रंट साइड है तो हम इसको ऐसे लेंगे ऐसे लेने के बाद ये देखिए फ्रंट वाली साइड फ्रंट में जुड़ेगी। तो हम इसको बाजू को जो जोड़ना स्टार्ट करेंगे वो यहाँ से जोड़ना स्टार्ट करेंगे सेंटर में से। बस आपको एक बराबर इसको ऐसे मिलाते हुए जाना है आराम आराम से। अब ये देखिए जहाँ ये जगह आएगी ना, ये बारीकी बता रहा हूँ मैं आपको। अब यहाँ पे देखिए कहीं का क्या होता है, काफ़ी लोग से हल्का ये खींचे जाता है कपड़ा, तो यहाँ बैठना चाहिए, ठीक है, ऐसे करके। लेकिन ये अगर खींच गया तो ये देखो आधा इंच बढ़ भी जाता है और इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ज़्यादातर लोगों से खींचा जाता है, ये कपड़े में कमी होती है। तो काफ़ी लोग सोचते हैं हमारे बनाने में दिक्कत होगी, तो बनाने में दिक्कत होती है, लेकिन कपड़े में कमी होने की वजह से आपके साथ दिक्कत हो जाती है। लेकिन कुछ कपड़े ऐसे होते हैं कॉटन वगैरह के, उसमें ये प्रॉब्लम नहीं होती, तो आपसे बहुत बढ़िया पीस बन जाता है। तो आप लोग ये सोचते होंगे कि पहले मैंने बनाया था उसमें परफेक्ट था, पता नहीं इसमें गलती। तो ये जो गोलाई होती है ना, आड़ेपन की वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है। अब देखिए ऐसे मिलाते हुए आएंगे ना, तो ये वाला जो कट है, ध्यान से देखना, जो फिटिंग वाला कट है बाजू के इस कट से मिलना चाहिए। ये देख रहे हैं निशान, ये कट से ऐसे मिलना चाहिए और यहाँ पे आपको सिलाई उतार देनी है। फिर उसके बाद हम किस तरीके से बाजू चढ़ाएंगे, तो पूरी बाजू चढ़ाने का तरीका मैं मशीन पे आपको चल के दिखाता हूँ, फिर फिटिंग भी आपको वहीं की वहीं दिखा देंगे। तो ये देखिए बाजू हमने नीचे रखी, कमीज़ हमने ऐसे रखी, ठीक है। अब मैंने कमीज़ की थोड़ी सिलाई जोड़ ली थी, लेकिन ये चीज़ आपको पहले कर लेनी तो आपको चढ़ाने में और आसानी होगी। अब इसको हम देखिए इस तरीके से कंधी पर ऐसे रखेंगे, ठीक है। ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हम लगाएंगे सिलाई थोड़ी सी, और ये जो कंधी है ना इसको हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम थोड़ी सिलाई लगाएंगे और ये मार्जिन आपका वही होता है बाजू का तीन सूत का मार्जिन, उसी हिसाब से चढ़ाएंगे। अब देखिए ये वाली जो साइड है ना, इसमें बस एक बराबर ऐसे रखते जाना है, ठीक है, कहीं भी कुछ नहीं खींचता हूँ, सिलाई लगाएंगे। थोड़ी सिलाई लगाने के बाद ना एक बार हम कट को चेक कर लेंगे कि ये वाला फिटिंग का कट बाजू के कट से मिल के आना चाहिए। देखिए जैसे कट मिल के आ रहा है ना, उसके बाद इसको हम आराम से ऐसे पकड़ लेंगे इतने साइड में, और इसको ना ऐसे सिलाई लगाएंगे कि झोल ना आए किसी तरीके की। अगर झोल आएगी तो बाजू चढ़ाने का जो मज़ा है ना, वो फिनिशिंग वगैरह सब ख़राब हो जाएगी। तो बस इसको ऐसे रखना है और यहाँ पे देखिए सेट हो चुका है। अब यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। तो आप देख रहे हैं हम एक पैर के मार्जिन से सिलाई लगा रहे हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे हमें इस तरीके से सिलाई लगानी सेंटर में से स्टार्ट करते हुए, ये देखो। और ये सिलाई लगाने के बाद अभी इस जगह पर हम इसको ऐसे घुमाएंगे, ठीक है। और ऐसे घुमाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर हम एक सिलाई और लगाएंगे। तो आप देख रहे हैं ये सिलाई हमारे को एक और लगानी इसी के ऊपर, जिससे कि मजबूती हो जाएगी। ये देखो जैसे मैं लगा रहा हूँ सेम आपको ऐसे ही लगानी होगी। अब जहाँ से स्टार्ट करा था उस धागे को हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद दोस्तों ये वाली जो साइड है ना, इसको हम एक बराबर ऐसे लेंगे और इस तरीके से हम जोड़ेंगे। ये देखिए थोड़ी सिलाई लगाने का इस, इसका भी हम जो बाजू का सेंटर है कमीज़ की सिलाई से चेक करेंगे। तो ये देखिए कमीज़ और बाजू को हम इस तरीके से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद देखिए दोस्तों बिल्कुल एकदम सही आ रहा है, ठीक है। हल्का सा बाजू इधर बड़ी हो सकती है, तो आपको ऐसे पकड़ने का, जब इसको ऐसे खींचेंगे ना तो ये हिस्सा बिल्कुल एकदम बराबर बैठ जाएगा। तो बस बराबर जहाँ बैठ जाए इसको ऐसे पकड़ना है, ठीक है, कपड़े के बराबर से, और यहाँ सिलाई लगा देनी है। तो दोस्तों पहले बाजू चढ़ाने में आपको थोड़ी दिक्कत तो आएगी, इस चीज़ की मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि हमारे फ्रंट में हमेशा हिस्सा बड़ा आता है, सेंटर वहीं मिलता है। तो ये चीज़ मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ। ये देखो इस तरीके से आपको सिलाइयाँ लगानी है। ये देखो कट से कट मिल गया, ये मिलाना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर उतारने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर इसको ऐसे करेंगे, एक सिलाई यहाँ पर और लगाएंगे जहाँ पर उतारा हमने, इस तरीके से। और सिलाई लगाते हुए आएंगे और जहाँ से स्टार्ट करा था ना हमने वहाँ पर उतार देंगे। तो आप देखेंगे कि दोनों तरफ हमारी दो दो सिलाइयाँ लग चुकी हैं। अब दोस्तों हमें फिटिंग करनी है, तो फिटिंग करने के लिए देखिए अब यहाँ पर हमारा ये मार्जिन एक्स्ट्रा हो गया ना। एक तो ये मार्जिन एक्स्ट्रा हुआ, उसका सबसे बड़ा रीज़न था कि फिटिंग की जो सिलाई है वो हल्के से आधा इंच कम आई। दूसरी चीज़ कि बाजू का मार्जिन और कमीज़ का जो मार्जिन है वो इक्वल नहीं था। तो आप कभी भी पहले बाजू चढ़ाएं तो बाजू का और कमीज़ का मार्जिन पहले से पहले एक बराबर रखें। बाजू चढ़ाने के बाद यहाँ पे साइड में आपको ओवरलॉक पहले कर लेनी है। मैं यहाँ पे ओवरलॉक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको करनी है। उसके बाद आप सिलाई लगाते हैं तो देखिए उसी सिलाई पे मैं सिलाई लगाऊंगा बाजू की जो पहले थी। तो यहाँ पर मैं सिलाई लगा लेता हूँ हल्का पक्का करके, इस तरीके से मिलाऊंगा बाजू को, सिलाई लगाऊंगा। ये देखो काफ़ी लोगों की डिमांड थी दोस्तों, इसलिए वीडियो बनाई गई है। अब देखिए यहाँ पर एकदम परफेक्ट मिल के आ रहा है। अब यहाँ पर ये जो सिलाई है ना आपकी, ये देखिए भाई दिखाना, ये आपकी मिल के आनी चाहिए, ठीक है, एकदम बराबर से। ये नहीं कि ऐसे ऊपर नीचे हो जाए तो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। वैसे बगल वाली साइड होती है दिखेगी तो नहीं, लेकिन फिनिशिंग में काम होना चाहिए, तभी आपकी जो सिलाई होती है उसको लोग पसंद करते हैं। अब देखिए इस तरीके से सिलाई लगाते आएंगे। अब जो बचा ये हिस्सा, इसमें हम मार्जिन को बाजू के उस तरफ कर देंगे ऊपर ऐसे, ठीक है, और यहाँ सिलाई लगाएंगे। अब देखिए ये है हमारी फिटिंग की सिलाई, ध्यान से देखना, ये हमारी फिटिंग की सिलाई है। इधर हम आएंगे हल्का पक्का करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हम अपनी कमीज़ की फिटिंग लगा लेंगे, जैसा कि मैंने निशान लगाया था। ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगाई और यहाँ पे इसको उतार दिया, ठीक है। अब दोस्तों उतारने के बाद देखेंगे कि हमारी बाजू पहले चढ़ाने के बाद हमने फिटिंग की सिलाई लगाई है और आपको तरीका भी बता दिया। बस यहाँ पे जो हल्की फुल्की आपको लग रही है झोल है, ये तो जब प्रेस लगेगी ना सारी झोल ख़त्म हो जाएगी। अब इसको दोस्तों मैं सीधा कर लेता हूँ और आप लोगों को इसकी बाजू की जो मतलब फाइनल लुक है वो दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप ध्यान से देखें, ये बैक साइड है, आप देखो किसी भी तरह की कोई झोल नहीं है, ठीक है, अभी कोई आयरन नहीं लगी। उसके बाद मैं इसको ऐसे घुमा देता हूँ। अब इस साइड में आप देखोगे हल्की झोल है, मैंने आपको बताया था ना फ्रंट वाला हिस्सा ये गड्ढा होता है तो कटिंग होता है, लेकिन ये झोल भी जब इसको ऐसे करके यहाँ पे मैं नाखून लगा देता हूँ, अब ये देखो नाखून से काफ़ी झोल निकल गई, लेकिन जब आयरन लगेगी तो ये ख़त्म हो जाएगी। और ये वाली सिलाई को आप देखो, ये सिलाई बाजू जोड़ने के बाद इस तरीके से दिखनी चाहिए। इसका फ़ायदा लोगों को क्या होता है मैं आपको बताऊँ, लोग ये चाहते हैं कि फटाफट से मान लो लूज़ टाइट करना हो तो बाजू के साथ ही वो लूज़ टाइट कर लें। तो ज़्यादातर ये चीज़ें गुजरात, महाराष्ट्र और आपका पुणे साइड में इस जगह चलती हैं। तो आपको पहले बाजू चढ़ा के किस तरीके से कमीज़ में फिटिंग लगानी चाहिए, ये मैंने वीडियो बनाई है। और अब दोस्तों मैं आपको जो बाजू वाले ही होती है ना, जैसे मान लो बाजू पहले बाद में चढ़ाते हैं तो उसमें लूज़ टाइट कैसे करना है वो भी बताता हूँ। सबसे पहले आप इसमें समझें, अब इसके अंदर आपको चेस्ट लूज़ करनी तो आप यहाँ से बहुत आराम से लूज़ टाइट कर सकते हो, आपको कुछ खोलना नहीं पड़ेगा, इसलिए लोग पहले बाजू चढ़ाते हैं। लेकिन हमारे तरीके में क्या होता है कि हम पहले फिटिंग की सिलाई लगाते हैं, अब उसमें हमें अगर लूज़ टाइट करना है तो क्या करते हैं हम ना, ये वाली जो सिलाई होती है बस यहाँ से दोनों तरफ से ना इतना इतना हिस्सा खोल लेते हैं, ठीक है। बाजू का भी मतलब इतनी सिलाई खोल लेते हैं जो बाजू चढ़ी होती है, फिर इतना हिस्सा ना हमें फ्री मिल जाता है, ठीक है। अब इतना हिस्सा फ्री मिलता है तो अब मान लो हमें टाइट करना है तो इतना हिस्सा हम दबा देंगे, लूज़ करना है तो हम इतने हिस्से पे लूज़ कर लेंगे। और जितना हिस्सा हम दबाते हैं और जितना हिस्सा हम लूज़ करते हैं उतना हिस्सा हम बाजू का जो है ना, क्या नाम है, मतलब बाजू को भी हम उतना दबा देते हैं, फिर यहाँ पे दोबारा से ऐसे पकड़कर सिलाई लगा देते हैं। तो हमने शुरू से ऐसे ही काम किया है, इससे भी कोई दिक्कत नहीं होती। अच्छा दोस्तों, बाजू पहले मैं क्यों नहीं चढ़ाता उसका एक सबसे बड़ा रीज़न बता देता हूँ मैं आपको। अब जैसा कि मैंने आपको बताया, इस साइड में देखो, इस साइड में आपने देखा कि मैंने मेजरमेंट लेने के बाद इस तरीके से बाजू चढ़ाई, लेकिन अगर आप इसको मेजरमेंट नहीं लेते और आप बाजू को एक बराबर यहाँ से चढ़ा देते हो मिलाकर, मान लो आपने एक बराबर मार्जिन रखा है और यहाँ पर एक बराबर मिला के चढ़ा दिया, लेकिन अब आप यहाँ पे मेजरमेंट नापते हो, मेजरमेंट नापने के बाद आप जैसे मान लो आपकी चेस्ट है साढ़े इक्कीस, तो आप यहाँ पे आधा इंच कम करके चेस्ट की सिलाई लगाओगे तो कमीज़ की फिटिंग तो हो जाएगी, लेकिन जो बाजू का कट था वो बाजू का कट यहाँ पे हो जाएगा टाइट। इस वजह से हम कभी भी ना कभी भी बाजू पहले नहीं चढ़ाते। लेकिन इसका भी मैंने सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में बता दिया, आपको ये कैसा लगा ज़रूर बताना। ब्लाउज में ये चीज़ हम इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हम जो ब्लाउज बनाते हैं ना उसमें हम पहले सिलाई लगाने का उसको मेज़र करते हैं, तो कभी-कभी ब्लाउज के अंदर हमें आधा इंच भी दबाना पड़ता है, कभी पौना इंच भी दबाना पड़ता है, कभी हमें दो लाइन यानी एक पैर भी दबाना पड़ता है। तो बाजू में ये चीज़ नहीं हो पाती है, ठीक है, इसलिए हम बाजू में हमेशा एंड में ही बाजू चढ़ाते हैं, लेकिन आप कमीज़ में इस तरीके से बाजू चढ़ा सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताना। काफ़ी लोगों को बहुत बढ़िया लगी होगी, जो लोग पहले बाजू चढ़ाते हैं उनके लिए काफ़ी हेल्प हो गई होगी इस वीडियो की मदद से। और मैंने फिटिंग करने का भी यहाँ पे तरीका बता दिया जिससे बाजू और चेस्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब दोस्तों जो लोग ऑनलाइन काम सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सअप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको सूट क्लासेस, ब्लाउज क्लासेस, सारे पैटर्न्स की डिटेल मिल जाएगी। तो फटाफट से दोस्तों आप जो है ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। और दोस्तों इसी तरीके की वीडियो के लिए अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you.